सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके माई आर्ट चैनल को सब्सक्राइब करें और क्लिक करें बैल के आइकन पर ताकि आप आने वाली नए वीडियोज को देखने के लिए नोटिफिकेशन पा सकें इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही एजी तरीके से सूट के कटिंग करना बताऊंगी देखे हमारे सूट में आगे बोर्डर है और इसके यहाँ पर यह सिलाई है तो सबसे पहले हम इसको अलग कर लेते हैं यानि आगे पीछे के हिससे हम पहले अलग कर लेंगे देखे इसका मैंने वो हिससा लग कर दिया है बाकी और इसके सबसे पहले हमें लंबाई चोड़ाई देखनी होती है कि हमें कितनी इसकी लंबाई रखनी है और कितनी इसकी चोड़ाई रखनी है देखे सबसे पहले हम इसकी लंबाई देखते हैं क्योंकि इसमें देखे नीचे की साइड बोर्डर है तो हम यही से इसकी लंबाई नापते हैं इस तरह से और अगर इसमें बोर्डर नहीं होता तो हम नीचे इसका मोडने के लिए इसमें रखते इसमें मोडने के लिए हमें रखना है। इस तरह से इसकी लंबाई तरह मेरें गेंतों कि सी तरह मेरें किलमा तरह अधरा थाकंपना शेट कई हमारे हिप होते हैं उसमें हम 2 इंच प्लस करते हैं जैसे हमारे हिप 36 इंच है तो जैसे इस तरह से डबल करके तो 36 का चोथा हिस्सा हुआ हमारा 9 इंच और उसमें हम 2 इंच प्लस करेंगे तो इस तरह से डबल करके हमारी ये चोड़ा हुई 11 इंच और ऐसे खोल के होती है 22 इ देखे इस तरह से ये 11 इंच हमारी स्केर डबल करके चोड़ाई बैठती हैं और यहाँ पर यह हमारी लंबाई का निशान है पहले हम यहाँ पर इस तरह से एक लाइन खिश देंगे देखे सबसे पहले हम इस हिस्से को अलग कर देते हैं देखे इसके बाद हमारा जो पीछे का हिस्सा है उसको मैंने इस तरह से इतनी चोड़ाई में डबल करके रखा हुआ है और उसके उपर मैंने जो आगे का हिस्सा है उसको रखा हुआ इस तरह से और देखिए इसमें हमारा बोर्डर है लेकिन पीछे के हिस्से में हमें मोडने के लिए चाहिए तो उसमें आप जैसे कपड़ा कम है तो आप कम भी रख सकते हैं और नहीं तो आप जैसे तुरपाई करने है तो ढही से तीन इंच इसमें हमें मोडने के लिए रखना है तो इसके लिए यहाँ पर हम एक इस तरह से निशान लगाएंगे और इसके बाद देखिए सबसे पहले हम तीरे का निशान लगाएंगे तो जैसे हमारा तीरा 14 इंच है तो उसका आदा हमें 7 इंच लेना है यहाँ पर तो यहाँ पर हम 7 इंच पर एक निशान लगाएंगे और यही से हम मुड़ू का निशान लगाएंगे तो जैसे हमारी चेस्ट 36 इंच है तो उसके हिसाब से हमारे मुड़े 7.5 इंच बैठते हैं और मुड़ू के बारे में देखे मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ मैंने एक वीडियो डाली हुए अपने चैनल पे उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसमें मैंने मुड़ू के बारे में काफी खोल के बताया हुआ है आप किसी भी साइज के मुड़े आपकी कोई भी बोड़ी साइज हो आप उस वीडियो को देखकर आप उसमें अपने आर्म होल काट सकते हैं कि किस साइज में कितने आर्म होल लेने है मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है और उसके बाद हम यहीं से इस तरह से एक निशान लगाएंगे और यहां से देखें करीब डेड़ इंच पर एक निशान लगाएंगे इस तरह से और फिर हम इसको इस तरह से गोलाई देंगे और इसके बाद देखें यहां से हम 7 इंच पर एक निशान लगाएंगे जो हमारी कमर के लिए होगा और यहां से एक निशान हम 14 इंच पर लगाएंगे जो हमारे हिप के लिए होगा और अगर आप छोठे चाक पैनते हैं तो आप यह निशान 13 इंच पर भी लगा सकते हैं और 15.5 इंच पर भी लगा सकते हैं और इसके बाद सबसे पहले हम अपनी चेस्ट के लिए निशान लगाएंगे तो देखें जैसे हमारी चेस्ट 36 इंच है तो उसका चोथा हिस्सा हुआ 9 इंच तो ये निशान हम 9 इंच पर लगाएंगे इसके बाद जो हमने निशान लगाया हुआ है 7 इंच नीचे यहाँ पर हम अपनी कमर के लिए निशान लगाएंगे तो जैसे कमर हमारी 32 इंच है तो उसके लिए देखें उसका चोथा हिस्सा हुआ 8 इंच तो ये निशान हम 8 इंच पर लगाएंगे और इसी तरह जो हमने हिप के लिए निशान लगाया है जैसे हिप हमारे 36 इंच है तो ये निशान हम उसका चोथा हिस्सा 9 इंच पर लगाएंगे और उसके बाद देखें हम इन निशानों को इस तरह से मिला देंगे और देखिए उसके बाद हम इस तरह से निशान लगाएंगे यह हमारा कटिंग का निशान होगा और यहां से इसको में सीधा ही काटना है और अब हम इसकी कटिंग कर देते हैं इस तरह से और देखिए इसके बाद हम अपने आगे के मुड़ो को कहराई देंगे तो देखिए यहां से हम आधा इंच पर इस तरह से एक लाइन खीचते हैं और इसको हम इस तरह से मिलाएंगे और इसको देखे यहां से भी हम यहीं पर रखेंगे केवल हम बीच में से इस तरह से शेप देंगे इस तरह से और यह इसके हम कटिंग कर देंगे तो यह हमारे आगे के मुड़ों की गहराई होगी उसके बाद देखे हम पीछे का हिस्सा लेते हैं और उसके गले की हमें कटिंग करनी है तो सबसे पहले हम उसकी चोड़ाई के लिए निशान लगाएंगे तो यह मुझे 2 इंच रखना है चोड़ाई में और आप अगर बड़े गले पहनते हैं तो आप 3 इंच रख सकते हैं और इसकी जो गहराई है वो 5.5 इंच रखनी है और यहाँ पर इस तरह से यहाँ भी हमें 1.5 इंच का निशान लगाएंगे और इन दोनों को हम इस तरह से मिला देंगे और यहाँ पर इस तरह से मुझो लाई देंगे और इसकी भी हम इस तरह से कटिंग कर देंगे और देखिए हमें मुड्डू की साइड इस तरह से यहां से तीरे में आधा हिंच की सेब देनी होती है उसको आप कटिंग में भी दे सकते हैं और आप चाहें तो उसको सिलाई में भी दे सकते हैं वो मुझे ध्यान नहीं रहा था तो इसलिए मैं ये दोनों हिस्ते मैंने रख्य हुए हैं यहां थोड़ी सी ये सेब दे रही हूँ और देखे उसके बाद हम बाजू की कटिंग करते हैं और मैंने देखे इसकी लंबाई चोड़ाई बाजू की उसकी जो लंबाई है मुझे वो 17 इंच रखनी है तेयार तो उससे हम 1.5-2 इंच जादा उसकी लंबाई रखेंगे आगे मोडने के लिए और इधर मुड़ू में सिलाई के लिए और जो इसकी बाजू की हम चोड़ाई रखते हैं तो जितने हमारे आर्म होल है उससे हम 1.5 इंच जादा रखते हैं तो जैसे हमारे आर्म होल शाड़े साथ इंच थे तो उस हिसाब से मैंने इसकी जो चोड़ाई है वो 9 इंच रखी हुई है डबल करके और इसके जो बंच साइड है वो ऊपर है देखे इस तरह से हैं और उसके बाद देखे हम यहां से 3 इंच पर एक निशान लगाएंगे और उसको हम इस तरह से सेप देंगे और फिर आगे बाजू में हम जैसे हमारे बाजू की आगे से जो चोड़ाई है वो 10 इंच है तो उसके आधे में हम निशान लगाएंगे 5 इंच पर इस तरह से और डेड़ से 2 इंच हम सिलाई के लिए यानि कटिंग के लिए लेंगे और इन निशानों को हम इस तरह से मिला देंगे और इसके बाद हम देखे इसकी कटिंग कर देंगे इस तरह से और यहां पर बीच में एक छोटा सा कट कर निशान लगाएंगे और देखे आप इस तरह से आगे के हिस्तों पर निशान लगा सकते हैं जैसे एक इधर इस तरह से एक इधर तो यह जैसे मेरी दोनों बाजु उल्टी हैं तो आप दोनों बाजु उल्टी रखे और अगर सी यह मैं इसलिए बता रही हूं क्योंकि मेरे एक दो सब्सक्राइबर की प्रोब्लम थी कि उनका कहना था कि उनकी जो मुड्डो की गहराईया वो एक ही साइड की हो जाती है यानि मतलब एक बाजू उनकी पीछे चली जाती है गहराई की और एक आगे आ जाती है तो आप इस त पिर देखिए यह दोनों निशान हमारे इस तरह से इस तरह से आ जाएंगे और इनको हम इस तरह से रखेंगे और आगे के हिस्से में भी हम करीब आधा इंच की शेप इस तरह से देंगे और देखिए इस तरह से हमारे इस सूट के कटिंग फूर हो जाती है और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक, सेर और कमेंट करें और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू झाल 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 झाल